हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू ओल अबाउट टैक्सेज मैसेल्फ सीय मनोज गुपता और आज हम अपनी इस वीडियो में बात करेंगे अगर आप लोटरी जीतते हैं या फिल किसी गेम शो से कोई प्राइस जीतते हैं आपको क्रोस वर्ड पजल्स वगेरा खेनने का शोक है और उसमें अगर आप कोई इनाम जीतते हैं तो ऐसे में जीती गई इनाम राशी पर कितना टीडियो कटेगा आज हम अपनी इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं जैसा कि हम सब देखते हैं कौन बनेगा क्रोडपती शो में जो भी व्यक्ति जितनी इनाम राशी जीतता है उसको उतनी राशी नहीं मिलती है उस राशी में से TDS डिड़क्ट किया जाता है और TDS डिड़क्ट करने के बाद वह इनाम राशी जीतने वाले को दी जाती है TDS deduct करने के बाद की जाती है तो ऐसे में ध्यान रखे अगर आप कोई भी लोटरी जीतते हैं या फिर क्रोसवर्ड पजल से कोई प्राइज जीतते हैं जा फिर किसी गेम शो से कोई प्राइज जीतते हैं इन सभी इनाम राशी को देते हुए सबसे पहले TDS deduct किया जाता है और उसके बाद बैलेंस अमाउंट के पेमेंट आपको की जाती है अब बात आती है कि इस पर कितना TDS deduct किया जाता है According to section 194b TDS on winning from lottery or crossword puzzles etc. Every person responsible for paying to any person any income by way of winning from any lottery or crossword puzzle or card game and other game of any short in an amount exceeding Rs. 10,000 shall at the time of payment thereof deduct income tax their own at the rate of 30%. अगर कोई भी व्यक्ति payment कर रहा है या payment करने के लिए responsible है किसी व्यक्ति को जो की lottery से जीती हुई कोई income है या फिर crossword puzzle या card game या फिर किसी अन्यत रहके game show से जीती हुई कोई इनाम राशी है तो ऐसे में जो भी व्यक्ति इस payment को करने के लिए responsible है वह व्यक्ति payment करते हुए 30% का TDS deduct करेगा और balance 70% winner को दिया जाएगा for example अगर कोई व्यक्ति एक लाख रुपे की lottery जीतता है तो ऐसे में जो भी व्यक्ति एक लाख रुपे देने के लिए liable है वह व्यक्ति 30% का TDS deduct करेगा 30,000 रुपे का TDS deduct करके government को deposit कराएगा और balance amount 70,000 जीतने वाले को दे देगा यहाँ पर आपको ध्यान रखना है अगर जीता गया इनाब 10,000 रुपे से कम है या फिर 10,000 रुपे है लेकिन 10,000 रुपे से ज़्यादा नहीं है तो ऐसे में कोई भी TDS deduct नहीं किया जाएगा यहाँ पर ध्यान रखे किसी भी game show में अगर कोई price रासी दी जा रही है तो दिये जाने वाला check या फिर digital transfer होता है वह एक dummy transfer होता है या फिर dummy check होता है actual जो payment की जाती है वह 30% TDS deduct करने के बाद दी जाती है अब यहाँ पर एक बात आती है अगर इनाम में कोई वस्तु जीती जाती है example अगर आप किसी crossword puzzles में कोई इनाम जीतते हैं जो की एक fridge है जिसकी market value 30,000 रुपे है तो ऐसे में सामने वाला जो भी व्यक्ति वह इनाम दे रहा है वह आपको इनाम में दिये जाने वाले fridge से पहले उस पर जो भी tax बनता है 30% का जो की 9,000 रुपे होता है अगर हम fridge की value 30,000 रुपे लेते है तो ऐसे में यहाँ पर 30% 9,000 रुपे TDS बनता है तो यहाँ पर इनाम में दिये जाने वाले fridge से पहले यह इन्शोर किया जाएगा की 9,000 रुपे का tax जीतने वाले के द्वारा जमा करा दिया गया है Provided that in a case where the winnings are wholly in kind or partly in cash and partly in kind but the part in cash is not sufficient to meet the liability of deduction of tax in respect of all of the winnings the person responsible for paying shall before releasing the winnings ensure that tax has been paid in respect of the winning तो जो भी व्यक्ति वह इनाम आपको दे रहा है वह इन्शोर करेगा की उस पर जो भी tax बनता है वह deposit करा दिया गया है यहाँ पर अगर इनाम में आप कोई वस्तू जीतते हैं या फिर कोई वस्तू जीतते हैं साथ में कोई इनाम राशी भी जीतते हैं लेकिन इनाम राशी इतनी sufficient नहीं है कि आप tax deposit करा सके for example आप 30,000 रुपे का fridge जीतते हैं साथी 5,000 रुपे का cash नगद इनाम जीतते हैं तो यहाँ पर 35,000 रुपे जिस पर की 30% का tax बनता है 10,500 रुपे जबकि आपको जो नगद राशी मिली है रहे 5,000 रुपे है जो कि sufficient नहीं है 10,500 रुपे का tax deposit करने के लिए तो यहाँ पर इस case में भी इनाम देने वाला ensure करेगा कि इनाम देने से पहले आपने 10,500 रुपे का tax deposit करा दिया है Friends आपको ज्यान रखना है अगर आप इनाम में कुछ भी जीतते हैं तो यहाँ पर आपको 30% का tax pay करना होगा इनाम देने वाला 30% का TDS deduct करेगा और balance 70% amount आपको दे देगा I hope friends आज की ये वीडियो आपके लिए useful होगी देखते रहिए, like करते रहिए, share करते रहिए हमारे चैनल All About Taxes को और साथ ही visit करना मत भूलिएगा हमारी website www.allabouttaxes.in for more updates